जरा सोचो अचानक से तुम्हें पता चले कि तुम्हारे अंदर एक जगा से गायब होकर दूसरी जगा पहुँचने की ताकत है और इसका इस्तमाल करके तुम एक दिन में जीरो से हीरो बन जाओ कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में कहानी की शुरवात में हम डेविड नाम के एक लड़के को देखते हैं जो एक छोटे से शहर में आम जिंदगी बिता रहा था उसे अपनी क्लास में मिली नाम की एक लड़की बहुत पसंद थी एक दिन डेविड ने उसे कांच का एक सुन्दर सा गोला तोफे में दिया और वो सीधा नदी में जा गिरा पानी का तेज बहाव उसे बहुत दूर खींचता हुआ ले गया और उसे बाहर आने का भी कोई रास्ता नहीं मिला अचानक डेविड की याँ खुली तो वो एक लाइबरेरी में था उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हुआ क्या लाइबरेरी से निकल कर वो सीधा घर चला गया वो अपने पिता विलियम के साथ रहता था उसकी मा मैरी उसे बचपन में ही छोड़ कर चली गई थी विलियम ने पूछा कि वो अब तक कहा था लेकिन डेविड ने कोई जवाब नहीं दिया विलियम गुसे में उसके कमरे में घुसने लगा तो डेविड ने उसे रोका जैसे ही वो अंदर आया डेविड अचानक से फिर से गायब होकर लाइबरेरी में पहुँच गया अब डेविड को ऐसास हो गया था कि वो एक ही पल में एक जगा से दूसरी जगा जा सकता है वो अपने कमरे में पहुँचा और बचे हुए पैसे लेकर किसी नए शहर में नई जिंदगी की शुरवात करने का फैसला किया फिर उसने अपनी शक्तियों को एक पार्क में आजमा कर देखा बाद में उसने एक मैगजीन में दुनिया भर के सुन्दर सुन्दर शेहरों की तस्वीरें देखकर वहां जाने की कोशिश की उसे एक बिल्डिंग दिखी जहां वो बच्पन में अपनी मा के साथ गया था अचानक उसके कमरे की सारी चीजें हवा में उडने लगी और डेविड गायब होकर उसी बिल्डिंग में पहुँच गया अब उसे एसास हुआ कि वो सिर्फ उनी जगहों तक पहुँच सकता है जहां वो पहले भी जा चुका है अब उसने अपनी शक्तियों से एक बैंक लूटने का फैसला किया वो बैंक में बाथरूम जाने का कहकर तिजोरी वाले रास्ते पर चला गया इसके बाद शाम को वो गायब होकर तिजोरी में पहुचा और जी भर कर पैसा लुटा वो एक बैंक भर कर अपने कमरे में ले जाता और फिर तिजोरी से दूसरा बैंक भरने पहुँच जाता अगली सुभा बैंक में चोरी की जाच शुरू हुई रोलेंड नाम की एक आदमी ने आकर कहा कि वो सरकार के लिए काम करता है फिर उसने पिछले महीने जितने भी लोग बैंक में आए उनकी वीडियोज निकल वाई उसे पता चला कि बैंक की तिजोरी तो काफी टाइम से खुली ही नहीं थी और चोरी आखिर हुई कैसे ये किसी को नहीं पता रोलेंड को एक जगा से दूसरी जगा गायब होने वाले लोगों के बारे में थोड़ी जानकारी थी और उसके मताबिक ऐसे ही किसी आदमी ने ये काम किया होगा कई साल बीद गए और डेविड अब न्यू यॉक में एक आलीशान घर में रहता है उसके पास उसकी हर मनपसंद चीज है और वो जो चाहे वो कर सकता है उसका पूरा घर दुनिया के अलग-अलग कोनों की तस्वीरों से भरा हुआ था उसका एक खूफिया कमरा भी था जहां वो अलग-अलग देशों के पैसे रखता था इसके बाद डेविड गायब होकर लंडन के एक बार में पहुंचा उसे एक खूबसूरत लड़की दिखी और वो बिना साथधानी के गायब होकर उसके पास चला गया ये सब ग्रिफिन नाम के एक आदमी ने देख लिया पूरी रात लड़की के साथ बिता कर सुभा डेविड फिजी के समंदर में चिल मारने पहुंच गया फिर वो इजिप्ट गया और एक चटान पर बैठकर खाना खाया दूसरी तरफ एक जंगल में एक आदमी ऐसे ही बार-बार गायब होकर भाग रहा था लेकिन असल में एक तार उससे जुड़ी हुई थी जिससे वो गायब नहीं हो पा रहा था तभी रोलेंड वहां आया और उस आदमी ने रोलेंड से पूछा कि आखिर वो चाहता क्या है रोलेंड ने कहा कि जिन लोगों के पास भी इस तरह की शक्तियां हैं उन्हें पकड़ कर मौत के घाट उतार देना चाहिए फिर उसने चाकू मार कर उस आदमी की जान ले ली तभी रोलेंड को कुछ साल पहले हुई बैंक की चोरी के लिए कॉल आया उधर डेविड वापस न्यू यॉक में अपने घर पहुचा उसने देखा कि रोलेंड भी वहां माजूद था रोलेंड ने कहा कि वो बैंक चोरी की जांच कर रहा है लेकिन वो पुलीस में नहीं है डेविड ने उसे बाहर निकलने को कहा लेकिन रोलेंड ने एक डिवाइस के जर्ये डेविड को जोरदार बिजली के जटके देने शुरू कर दिये डेविड ने गायब होने की कोशिश की लेकिन वो कुछ मीटर दूर ही जा पाया रोलेंड भाग कर उसके बास गया और एक पर फिर बिजली का जटका दे कर उसे नीचे गिरा दिया तभी उसने डेविड की तरफ एक तार शूट की और उसे जकड लिया ताकि वो कहीं भाग न सके डेविड ने फिर भी गायब होने की कोशिश की और उसने एक दिवार पार करके तार काट डाली उसने पैसों से भरे कई बैग उठाए और तुरंत गायब हो गया अब वो अपने पिता के घर अपने पुराने कमरे में पहुँचा विलियम ने उसे घर पर ही रुखने को कहा क्योंकि उसे अपने बेटे की बहुत जिंता हो रही थी डेविड ने कहा कि मेरी जिंता करने की कोई जोरत नहीं है और एक बार फिर से गायब हो गया अगले दिन डेविड मिली को ढूणने लगा उसे वो एक बार में काम करती दिखाई थी वहीं उसे माग भी मिल गया और दोनों में फिर से जगडा शुरू हो गया डेविड गलती से उसे गायव करके बैंक की तिजोरी में छोड़ाया फिर वो मिली के पास लोटा और दोनों में बातें शुरू हो गई उसने यूँ ही जूट कह दिया कि वो बैंक में काम करता है बातों बातों में मिली ने बताया कि वो पूरी दुनिया घूमना चाहती है डेविड ने उसे अपने साथ रोम चलने को कहा और वो खुशी-खुशी मान गई उनके पीछे ग्रिफिन छुप कर सब कुछ सुन रहा था कुछी घंटों बाद डेविड और मिली रोम में कोलोसियम देखने जा रहे थे उधर तिजोरी के अंदर मिलने की वज़े से मार्क को जेल में डाल दिया गया था वहाँ पर रोलेंड उससे मिलने आया मार्क ने उसे सब सच बता दिया कि वो तिजोरी में कैसे पहुँचा रोलेंड को अब रोम में डेविड और मिली की तलाश थी वहीं रोम में डेविड और मिली की बातें प्यार भरे लमहों में बदल गई शाम को डेविड उसे कोलोजियम के बंध हिस्से में ले गया और गाड से छिप कर उसे घुमाने लगा वहीं उसकी मुलाकात क्रिफिन से हो गई ग्रिफिन ने बताया कि उसके पास भी गायव होने की शक्तियां हैं वो अपने जैसे लोगों को जमपर्स बुलाता था उसने डेविड को साफधान किया कि पैलेडिन्स नाम के लोग जमपर्स को खत्म करना चाहते हैं उसी वक्त वहाँ दो पैलेडिन्स अपने हतियारों के साथ पहुँचे जबरदस्त लड़ाई शुरू हो गई और डेविड ने अचानक भागने की कोशिश की लेकिन एक बिजली की तार ने उसे जकड लिया तभी पीछे से ग्रिफिन ने दोनों पैलेडियंस पर हमला किया और डेविड की जान बचाई फिर वो गायब होकर अपने खूफिया ठिकाने पर चला गया डेविड ने देखा कि उसके पीछे एक निशान चूट गया था जिसे जंप सकार कहते हैं डेविड उसी में कूद कर ग्रिफिन के पीछे चला गया ग्रिफिन ने उसे धमका कर वापस लौट जाने को कहा और डेविड मिली के पास लौट आया डेविड उसे कोलोजियम से बाहर ले आया लेकिन इससे पहले वो कुछ समझ पाता पुलीस ने आकर उसे पकड़ लिया पूझताच के तोरान वो कहने लगा कि वो तो गलती से बंद हिस्तों में चला गया था इसके बाद वहाँ एक बड़ी आफिसर आई जो असल में उसकी माम मैरी ही थी मैरी ने कहा कि उसके पास पैलेडिन्स से बचने के लिए सिर्फ 30 सेकिंड का समय है मैरी ने उसे हतकड़ी की चावी दी और डेविड आजाज होकर मिली के पास चला गया डेविड ने उसके सुरक्षा के लिए उसे वापस घर भेज दिया उधर रोलेंड विलियम के घर जाकर डेविड के बारे में पूछताच करने लगा लेकिन विलियम ने कहा कि उसने तो 8 साल से डेविड को नहीं देखा उधर डेविड एक बार फिर से ग्रिफिन के खूफिया ठिकाने तक पहुँचा जहां दुनिया भर के पैलेडिन्स की तस्वीरें लगी हुई थी डेविड ने पूछा कि आखिर ये लोग चंपर्स के पीछे क्यों लगे हैं ग्रिफिन ने बताया कि ये लड़ाई हजारों सालों से चली आ रही है पैलेडिन्स बेहत धार्मिक लोग हैं जिनके मताबिकियों गायब होने की शक्तियां सिर्फ और सिर्फ भगवान के पास ही होनी चाहिए उसने बताया कि वो डेविड को मारने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं इसका मतलब अब विलियम और मिली की जान भी खत्रे में है डेविड ने विलियम के पास जाकर देखा कि वो बेहोश पड़ा था वो तुरंद कायब होकर उसे एक हॉस्पिटल मिले गया ताकि उसकी जान बच सके इसके बाद उसने ग्रिफिन के पास लौट कर रोलेंड का पता पूछा क्यूंकि अब वो उसे मारना चाहता था ग्रिफिन ने बताया कि वो दस साल से रोलेंड को नहीं पकड़ पाया लेकिन डेविड जानता था कि रोलेंड अब मिली के पास जाएगा उन्होंने एक प्लान बनाया और डेविड मिली के पास पहुँचा मिली ने कहा कि वो अब उससे कोई रिष्टा नहीं लखना चाहती लेकिन तभी रोलेंड और उसके आदमी वहाँ आ गए इसलिए डेविड ने उसे अपनी शक्तियों के बारे में सब सच बता दिया वो डर कर दूर भागने लगी लेकिन डेविड उसे पकड़ कर गायब हो गया और ग्रिफिन के ठिकाने तक ले आया रोलेंड ने देखा कि घर खाली था लेकिन उसे एक जंप सकार मिला उसने एक डिवाइस निकाला और उस पर रख दिया जिसके जरीए वो उसी रास्ते से जा पाएंगे जहां से जंपर्स गए थे मिली को वहाँ देखकर ग्रिफिन गुस्सा हो गया क्योंकि अब पैलेडिन्स भी उनके ठिकाने तक पहुंच जाएंगे और हुआ भी बिलकुल वैसा ही अचानक रोलेंड वहाँ आ गया और उसने डेविड को तार से बांध कर चट से टांग दिया उधर ग्रिफिन ने भी फ्लेम थ्रोर से रोलेंड पर हमला कर दिया ग्रिफिन और रोलेंड की जंप कर लड़ाई शुरू हो गई दोनों अपनी शक्तियों का खेल दिखा रहे थे ग्रिफिन अचानक गायब होकर एक तेज बस के साथ लोटा जो सीधा जाकर रोलेंड को कुचलने ही वाली थी लेकिन रोलेंड एन मौके पर साइड होकर बच गया रोलेंड मिली को मारने ही वाला था कि ग्रिफिन ने एन मौके पर आग फैंक कर उसे वापस जंप सकार में भेज दिया ग्रिफिन भी पीछे कूद पड़ा और दोनों मिली के घर पहुंचे एक बार फिर से लडाई शुरू हुई और ग्रिफिन जंप सकार में ले जाने वाला डिवाइस चुरा कर वापस अपने ठिकाने पर लोटाया लेकिन पैलिदिन्स ने कमरे के जंप सकार से तार फैंक कर मिली को वापस खींच लिया डेविड मिली को बचाना चाहता था लेकिन ग्रिफिन ने एक बाम निकाला उसने कहा कि वो एक ही बार में सारे पैलिदिन्स को खत्म कर देगा वो मिली के घर बाम लेकर जाने ही वाला था लेकिन डेविड बाम चीन कर गायब हो गया ग्रिफिन भी उसके पीछे भागा और दोनों में लड़ाई शुरू हो गई दोनों लड़ते लड़ते एक से दूसरे देश में गायव होते रहे कभी इजिप्ट, कभी न्यू यॉक, कभी सान फ्रेंसिस्को में लेकिन बॉम्ब के रिमोट की लड़ाई जारी रही अचानक वो एक युद्ध के मैदान में पहुँचे और रिमोट ग्रिफिन के हाथ लग गया लेकिन उसने देखा ही नहीं कि बिजली का खंबा उस पर गिरने वाला है डेविड उसे लेकर वहां पहुँच गया और जोरदार बिजली ने ग्रिफिन को जकड लिया ग्रिफिन ने मरते मरते डेविड से कहा कि वो मिली के घर न आ जाए क्योंकि पाँच पैलेडिन्स उसे चुटकियों में खत्म कर देंगे लेकिन डेविड मिली को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता था वो वहाँ पहुँचा और पैलेडिन्स ने उसे एक ही पल में चट से टांग दिया डेविड ने फिर पूरा जोर लगा कर गायब होने की कोशिश की जिससे पूरा घर हिलने लगा अचानक वो पूरे घर के साथ ही उस नदी में गायब हो गया जहां उसे पहली बार अपनी शक्तियां मिली थी कुछ पैलेडिन्स टूब गए और डेविड घर को लाइबरेरी में ले गया उसने देखा कि रोलेंड अब भी जिन्दा था आखिरकार वो उसे लेकर गयब हुआ और कैनियन के सुनसान पहाड़ों पर अकेला चोड़ दिया कुछ समय बाद वो अपनी मा से फिर मिला आखिरकार मैरी ने उसे बताया कि वो खुद भी एक पैलेडिन है जब डेविड 5 साल की उम्र में पहली बार गयब हुआ तो मैरी को दिल पे पत्थर रखकर उसे छोड़ कर जाना पड़ा ताकि बाकी पैलेडिन्स उस तक ना पहुँच पाएं अब भी वो दोनों कभी साथ नहीं रह सकते इसलिए डेविड मिली के साथ गायब होकर एक नए शहर में जिंदगी बिताने लगा अगर आपको चुनने का मौका मिले तो आप कौन सी सूपर पावर चूस करेंगे कमेंट्स में जरूर बताना मिलते हैं अगली वीडियो में